हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। जैसा कि अब हम आपको पढ़ाने वाले हैं, जैसा कि कहा था आपने लास्ट वीडियो में कि आपको किम के शब्द रूप याद करवाएंगे। किम का अर्थ होता है क्या और कौन, और जो क्या और कौन है, हम हिंदी में तो कह देते हैं कि यह क्या है, अब चाहे वो लड़का हो, यह कौन है, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो या लड़का हो या कोई व्यक्ति हो या कोई पुरुष हो या कोई हमारा पुस्तक हो या कोई यहाँ पे फल हो, कोई पत्ता हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सबके लिए कहा यह कौन है। लेकिन संस्कृत में तीनों लिंगों के लिए क्या और कौन अलग अलग बनते हैं, जिससे कि उनके रूप को देख के आप पहचान पाओ कि ये जो कौन शब्द है वो लड़की के लिए है यानी स्त्रीलिंगवाची के लिए है, पुल्लिंग के लिए है या napunsakling के लिए है। और ये आपके लिए इतने उपयोगी होने वाले हैं जिससे कि आपको प्रश्न निर्माण करने के लिए की ये नींव है, जो आपके एक प्रकार के हर एक एनसीईआरटी की जो आप सॉल्यूशन करते हो उसमें अभ्यास करते हो, उसमें एक प्रकार का प्रश्न आता है कि प्रश्न निर्माण करना है आपको। और प्रश्न निर्माण करवाने के लिए हम जितनी भी एनसीईआरटी को पढ़ा रहे हैं उन सभी में हम आपको बताते हैं कि यहाँ पे आपको किम के शब्द रूपों को याद कर लीजिए, प्रश्न निर्माण करना स्वतः ही सीख जाएंगे। शब्द रूप, शब्द रूप, शब्द रूप, यानी बार बार कहते हैं कि शब्द रूप ही हर ताले की चाबी है, हर ताला शब्द रूप से ही खुल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम किम के पहले पुल्लिंग के रूपों को देखेंगे कि पुल्लिंग में क्या इनका अर्थ बनता है, इनके क्या रूप बनते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि ये हमारे जो बनने हैं ना, कह कऊ के पूरे बालक जैसे रूप बनने हैं। कैसे बनने हैं? बिल्कुल बालक जैसे रूप बनने हैं। तो हमें बालक के याद करने पड़ेंगे, तो एक पंथ दो काज हो जाएंगे, दो नहीं तीन चार काज हो जाएंगे, बहुत हो जाएंगे, बहुत सारे काज हो जाएंगे। अभी जैसे हमने आपको <clears throat> ये तत् के शब्द रूप करवाए थे, उसमें भी बताए थे कि बालक जैसे ही उसमें समानता चल रही थी, एतत् में भी बालक जैसी समानता चल रही थी, किम में भी बालक जैसी समानता चल रही। तो भाई एक बालक के करने से जब इतने सारे याद हो रहे हैं तो बालक के ही हम पहले कर लें, अकारांत पुल्लिंग के कर लेते हैं, है ना। यहाँ बनता है बालकाय, परिवर्तन सिर्फ यहाँ होगा, सो परिवर्तन को हम अलग कर देते हैं, ये परिवर्तन वाला है। फिर इसके बाद बोले बिल्कुल समान चलना है, बालकस्य सॉरी बालकात, यहाँ हो गया हमारा बालकस्य और यहाँ हो गया हमारा बालके। परिवर्तन को हम हाईलाइट कर देते हैं।
ये परिवर्तन है। कैसे? बालक का किया, बाल को हटाया बना कह, बालकम में से बाल हटाया बना कम, बालक में से बाल हटाया केन। यहाँ बालकाय की जगह बाल क्या लिख देना है, बालकाय की जगह काय की जगह कसमई आ जाएगा। ठीक है, यहाँ बालकात तो ये हो गया कस्मात, ये हो गया बालकस्य तो ये हो गया कस्य, बाल हटा दीजिए कस्य बचा। यहाँ पे कस बालके की जगह कस्मिन, यानी जो दो परिवर्तन होते हैं वह होते हैं चतुर्थी और सप्तमी में। फिर इसके बाद कहें बालकऊ बालकऊ तो ये हो गया कऊ कऊ, बालकाभ्याम बालकाभ्याम बालकाभ्याम, बाल हटा दो काभ्याम काभ्याम काभ्याम, बालकयोः बालकयोः तो बाल हटा दो कयोः कयो बचा। समानता है, कोई दिक्कत नहीं है याद करने में, कोई बिल्कुल कठिनता ही नहीं है। बालक के याद कर लिए इसके याद हो जाएंगे। यहाँ परिवर्तन है, परिवर्तन है तो हम उसको लिखे देते हैं। ये बनता है हमारा बालकाह और इसका जो प्रश्नवाचक चिन्ह बनता है वो बनता है के। फिर बालकान, बाल हटाया कान बचा, बालकई बाल हटाया कई बचा, बालकेभ्य बाल हटाया केभ्य बचा, बालकेभ्य बाल हटाया केभ्य। अब यहाँ पे बनता है बाल का नाम, बाल का नाम और यहाँ लग जाएगा केशाम, क्या बन जाएगा केशाम। बस ये लीजिए गिनी चुने 21 रूपों में केवल 4 रूपों में परिवर्तन, बाकी के सब देखो बिल्कुल जैसे के तैसे बन गए। बाल केशु बाल हटाया केशु बन गया, बालक जैसे शब्द रूप बन गए। कोई दिक्कत है क्या, परेशानी हो सकती? कोई परेशानी नहीं। अब जैसे ही बालक में जो हम विभक्तियां जोड़ते हैं, विभक्तियों का मतलब चिन्ह, जैसे प्रथमा विभक्ति का चिन्ह होगा ने, द्वितीय विभक्ति का चिन्ह होगा को, तृतीय विभक्ति का चिन्ह होता है से या के द्वारा, तृतीय चतुर्थी का चिन्ह होता है के लिए, पंचमी का चिन्ह होता है से अलग होने वाला, षष्ठी का होता है का की के, का की के, और सप्तमी का जो चिन्ह होता है वो होता है मैं और पर। ठीक है, तो अब यहाँ पे भाई रूप हमने बनाना सिखा दिए कि आपको कैसे बनाने हैं, बालक जैसे बनाने हैं। ठीक है, सब आके हो जाएंगे। अब इनके अर्थ कैसे निकलेंगे, पहले तो इसका अर्थ एक प्रथमा विभक्ति का ने का चिन्ह ना जोड़ें तो इसके दो प्रकार के अर्थ निकलते हैं प्रथमा विभक्ति के हर एक शब्द के। एक तो इसका मूल पहचान वाला निकलता है कि क्या या कौन, यह कौन है, कहें यह कौन है तो कहेंगे एषः कह, पुल्लिंग के लिए कह लिखा हुआ है, समझ जाएंगे कि ये जो कह शब्द है वो किसी पुल्लिंगवाची शब्द के लिए आ रहा है कि एषः कह, यह कौन है, तो निश्चित ही वो कोई बालक ही निकलेगा या पुल्लिंगवाची शब्द ही निकलेगा। ये दोनों कौन है, कहेंगे ये दोनों कौन है, ठीक है, दोनों कौन है। तो अब ये हो या वो हो तो हम एषः या एतत् इस प्रकार के रूप लगा देंगे। यहाँ कहेंगे दोनों कौन है तो कहेंगे कौ। वे सब कौन है तो वे सब की बात आ रही है बहुवचन की, तो कौन है, बहुवचन कौन है पूछेंगे, ठीक है। तो जैसे अगर हम इसका प्रयोग बताएं तो हम कैसे कहेंगे, अगर किसी बालक को देख के हम पूछ रहे हैं, ये बालक है, इसको देख के हम पूछ रहे हैं कि यह कौन है, तो हम कहेंगे एषः कः। अब यहाँ पे दो बालक हैं, इन दोनों को देख के हम पूछ रहे हैं कि ये दोनों कौन है, तो हम कहेंगे एतौ कौ। अब कहेंगे दो नहीं, यहाँ पे और दो चार बैठे हुए हैं, तो हम कहेंगे एते के, एते के, ये सब कौन है, तो आप कहेंगे एते बालका, एते एषः। अब एक होगा तो आप कहेंगे एषः बालकः, दो होंगे तो आप कहेंगे, दो होंगे तो आप कहेंगे एतौ बालकौ, बहुत सारे होंगे तो आप कहेंगे एते बालका, ठीक है। तो यहाँ पे कौन, दोनों कौन है, बहुत सारे कौन है, उनका अर्थ हमारा कौन निकालता है, ये कह कौ के का। और इसका अर्थ क्या निकलता है, और जो अर्थ निकलता है वो होता है किसने। ने का अब अर्थ लगाना है तो हम कहेंगे यह किसने किया, किसने पढ़ा, किसने लिखा, किसने। कौन ने नहीं हिंदी में लिखा जाता है, कौन ने की जगह हम क्या कर देते हैं, किसने शब्द लगा देते हैं। किसने, किन दोनों ने, क्या दोनों ने तो अच्छा सही सार्थक लगता नहीं है हिंदी में, कौन दोनों ने तो कहते नहीं, हम कहते हैं किन दोनों ने, किन दोनों ने। अच्छा यहाँ पे क्या है, ये ये जो परिवर्तन होता है ना, अब आपको आपको लगेगा कि किम का अर्थ होता है क्या या कौन, आपको क्या अर्थ लगेगा कि किम का अर्थ तो होता है क्या या कौन, तो इसी में ने का चिन्ह होता है, तो कौन ने तो नहीं सही लगता ना हिंदी में, तो आपको कौन ने लिखा नहीं दिखेगा, क्या दिखेगा, किसने दिखेगा। तो आपको ये देखना है कि भाई प्रश्नवाचक चिन्ह में ने लगा हुआ है तो ने प्रथमा विभक्ति से आता है, तो प्रथमा विभक्ति का रूप लगा हुआ है। किन दोनों ने तो कहेंगे कऊ, किन सबने या किसने, वो भी किसके लिए, बहुवचनवाची के लिए। किसने किया, उन सब बालकों ने किया, तो आप कहेंगे, तो आप कहेंगे कि बालकों की बात हो रही है, बहुवचन वाले किसने, किन सबने या किसने। द्वितीय विभक्ति को लगाने से को बन जाएगा, यानी किसको, मैंने किसको देखा, तो मैंने हम कहेंगे मैंने बालक को देखा, अहम बालकम पश्यामि। किसको देखा, अहम कम पश्यामि, मैंने किसको देखा, तो हमने क्या कहा, मैंने किसको देखा, को का अर्थ लगाना था, द्वितीय विभक्ति का किसका उठा लिया। अब बालक को देखा ना, देखना था, इसीलिए हमने कम लगाया कि अहम कम पश्यामि, मैंने किसको देखा, तो हम कहेंगे अहम बालकम पश्यामि। हमने किन दोनों को देखा, तो कह देंगे किन दोनों को, तो हम कहेंगे अहम कौ पश्यामि, मैंने किन दोनों को देखा, मैंने किन सबको देखा, किन सबको देखा, मैंने किन को देखा, मैंने किन सबको देखा, बहुवचन वाली। को का अर्थ है द्वितीय विभक्ति के रूपों का प्रयोग करेंगे, कम, कौ, कान। ठीक है, अब यहाँ किसके द्वारा लिखा हुआ है, किसके द्वारा अब लिखे तो हम कहेंगे, कहेंगे केन, केन पुस्तकः पठ्यते, किसके द्वारा पुस्तक को पढ़ा गया, तो आप कहेंगे अब रामेण के द्वारा, बालकेन के द्वारा या जिसके द्वारा, लेकिन आएगा जो भी उत्तर वो आएगा पुल्लिंगवाची। काभ्याम, काभ्याम का अर्थ होगा किन दोनों के द्वारा, किन दोनों के द्वारा। कही का, कई का अर्थ निकलेगा किन सब के द्वारा या किन सब के द्वारा, किन सब के द्वारा। ठीक है, अब आगे चलता है कस्मई। कस्मई में चतुर्थी विभक्ति का चिन्ह क्या है, के लिए, तो कस्मई का अर्थ क्या निकलेगा, किसके लिए, किसके लिए पढ़ा, बोले अपने लिए पढ़ा। किसके लिए, माता ने किसके लिए भोजन बनाया, बालक के लिए बनाया। काभ्याम किन दोनों के लिए, किन दोनों के लिए, और केभ्य का अर्थ क्या निकलेगा हमारा, किन सब के लिए। क्या कहेंगे, किन के लिए या किन सब के लिए, किन सब के लिए। ठीक है, अब यहां पर आते हैं हम कौन सा, पंचमी विभक्ति कस्मात, जिसका अर्थ निकल रहा है से का अर्थ कि किस से, किस से, किन दोनों से, किन सबसे, कस्य किसका, किसका, किसकी, किसके, किन दोनों का, किन सबका, किस, किन सब का, किन सब का घर है, केशाम गृहम अस्ति, यह किसका घर है, एतत्, आप कहेंगे एतत् केशाम गृहम अस्ति, यह किसका घर है, ये किन सब का घर है, तो आप कहेंगे बालकों का घर है, बालकानाम गृहम अस्ति, बालकानाम विद्यालयम अस्ति। ठीक है, कस्मिन यानी किसमें या किस पर, किसमें और किस पर, किन दोनों में, किन दोनों पर। बस बात यह है कि जहां पे क्या या कौन होता है, क्या या कौन की जगह पे हम किस और किन का प्रयोग कर देते हैं और ये हमारे निकल के आ जाते हैं पुल्लिंग के किम के शब्द रूप। ठीक है, अब अर्थ हमारा हर विभक्ति का वही रहेगा। अच्छा, स्त्रीलिंग के क्या रूप बनेंगे, चलिए हम देखते हैं। जैसे बालिका हमारा बनता है का, जैसे बालिका, बालिके, बालिका, तो बिल्कुल समान बनता है। बाली हटा दीजिए, बना हमारा का। जैसे हमने बालक के बताए हैं वैसे ही बिल्कुल इसमें तो जैसे बालक में तो थोड़ी बहुत परिवर्तन कहाँ कहाँ पे हो गया था, चतुर्थी विभक्ति में हो गया था, सप्तमी में भी हो गया था हमारा। सॉरी, यहाँ पे ये जो कस में लिखा हुआ है इसको थोड़ा सा सही कर लीजिए, इसका यहाँ पे बनता है कस्याम। क्या बनता है? कस्याम, क्योंकि हम स्त्रीलिंग पढ़ रहे हैं सबसे पहले। अब यहाँ देखिए लिखा है बालिका, तो बाली हटा दीजिए, बचा हमारा का। फिर हमने कहा बचा बालिकाम, तो इसमें से बाली हटा दीजिए, बचा हमारा काम। फिर कहा बालिकया, तो इसमें से बाली हटा दीजिए, बचा कया। फिर हमने कहा बालिकाया, बालिकाया सॉरी बालिकया, फिर हम कहते हैं बालिकायई, बालिका यई, तो यहाँ पे हमारा बन गया कस्यई। फिर हमने कहा बालिकायाह, ये पंचमी षष्ठी में बनता है, बालिकायाह, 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 तो यहाँ पर भी देखिए बन गया कस्याह, कस्याह। फिर कहते हैं यहाँ बनता है हमारा बालिकायाम, बालिकायाम, तो यहाँ पे हमारा बन जाता है कस्याम। ठीक है, फिर द्विवचन में देखें तो क्या बनता है हमारा बालिके, तो बाली हटा दीजिए बचा के। फिर बालिके, तो बाली हटा दीजिए बचा हमारा के। फिर कहेंगे बालिकाभ्याम, तो बाली हटा दीजिए काभ्याम, काभ्याम, काभ्याम। बालिकयो तो कयो हो कयो। यहाँ देखें बालिका बालिका, तो बाली हटा दीजिए काह का। बालिका भी, तो ये बाली हटा दीजिए का भी। बालिकाभ्य बालिकाभ्य, तो दोनों में काभ्य काव्य, बाली हटाते जाने। बालिका नाम, बालिका नाम, तो ये हो जाएगा कासाम, और यहाँ बालिकासु हो गया हमारा कासु। अर्थ क्या निकलेगा? देखिए बिल्कुल बालिका जैसे रूप बने, यहाँ तो बिल्कुल कोई और भी परिवर्तन नहीं हुआ, बिल्कुल समान बालिका जैसे बन रहे थे। बस यहाँ जरूर काया में सा का आगमन हो गया, यहाँ का के विपाद में सा का आगमन हो गया, बस इतना छोटा ही सा तो परिवर्तन है, बाकी तो देखिए बिल्कुल पूरे जैसा का तैसा रखा हुआ है, कोई परिवर्तन ही नहीं है। अब इसमें हमें क्या करना है, ये जो है इसको सुधार कर लीजिएगा, इसका हमारा यहाँ बनता है कस्याम बनता है। क्या बनता है? कस्याम। अब इनके अर्थ क्या निकलेंगे कि किसने लिखा। अब ये लड़की की बात आ जाएगी, तो किसने लिखा तो कहेंगे का, किन दोनों ने लिखा के, किन सबने लिखा का, किन दोनों को देखा काम, किन सबको देखा के, किन सब के, किन सबको देखा, किन दोनों को देखा के, तो और किन सबको तो कहेंगे का। कया किसके द्वारा, किसी स्त्रीलिंगवाची किसके द्वारा, तो कहेंगे कया, किन दोनों के द्वारा काभ्याम, का भी, किन सब के द्वारा।
चतुर्थी विभक्ति के लिए का अर्थ जोड़ दीजिए, कस्यै यानी किसके लिए, तो निश्चित ही समझ लेना कि कस्यै लिखा हुआ है, यहाँ पे स्त्रीलिंगवाची का कोई उत्तर आना है। किसके लिए, क्योंकि कस, देखिए इससे हमें कैसे पता चलता है, कहेंगे कस्मई बनता है हमारे पुल्लिंग के लिए, कस्यै बनता है स्त्रीलिंग के लिए। अर्थात कस्मई की जगह जब भी कोई अर्थ क्वेश्चन जो उत्तर आएगा वो कैसा होगा, चतुर्थी विभक्ति का पुल्लिंग वाला होगा। और कस्यै कहेगा कि इसके स्थान पे जो उत्तर आएगा वो भी चतुर्थी विभक्ति का स्त्रीलिंग वाला आएगा। इनसे हमें प्रश्नों को की विभक्तियों के देख के हमें उत्तर लिखने की का जरिया मिल जाता है कि हम उत्तर किस विभक्ति में बनाएं, है ना। तो इसलिए हमें ये इसकी विभक्तियां याद करना जरूरी है। अभी हम बताते हैं कि प्रश्न निर्माण में ये कैसे सहायक होता है, भी बताएंगे। तो यहाँ क्या लिखा लिख दिया हमने, अब जैसे लिखा है कस्याह यानी किसका, लड़की का घर, बालिकायाह गृहम, कस्याह गृहम कहेंगे बालिकायाह गृहम, बालिकयोः गृहम, कयोः गृहम, किन दोनों का घर है, आप कहेंगे बालिकयोः गृहम। किसका घर है, बालिका नाम गृहम, कासाम गृहम, कहेंगे बालिका नाम गृहम। ठीक है, अब चलते हैं कि किस पर, किस लड़की पर, तो कहेंगे कस्याम, कस्याम। अब किस किस में गुण है, किस में गुण है, तो आप कहेंगे लड़की में गुण है, तो बालिकायाम गुणः या गुण अस्ति। ठीक है, अब कहेंगे कयोः, किन दोनों पर या किन दोनों में, किन पर, कासु, तो क्या हो जाएगा कासु, किन में, हम किन में या किस में, तो और वो भी कौन सा, स्त्रीलिंगवाची। किस लड़की में बहुत गुण है, किन लड़कों में बहुत गुण है, या किस में बहुत गुण है, किन में, किन पर वस्त्र अच्छे लगते हैं, किन पर गीत अच्छा लगता है, या मेयो पर का अर्थ आ जाए तो सप्तमी विभक्ति का अर्थ का प्रयोग करना है बस। अब ऐसे ही napunsakling वाची कहेंगे ये बहुत सरल है। बोले कैसे सरल है कि इनमें हमें केवल दो लाइनें याद करनी है, क्योंकि ज्यादातर जितने भी napunsakling शब्द होते हैं पुल्लिंग जैसे ही बनाते हैं अपने रूप, केवल प्रथमा द्वितीया को छोड़ के। तो प्रथमा द्वितीया में क्या बनता है, किम के कानी, किम के कानी, बाकी के देखो ये तो पूरे पुल्लिंग जैसे रखे हुए हैं, केन कस्मई कस्मात् कस्य कस्मिन, काभ्यम काभ्यम काभ्यम, कयो कयो कई के के केशाम केशु, पूरे पुल्लिंग जैसे napunsakling के इतने सरल होते हैं शब्द रूप याद करना, कोई इतना सा भी उसमें कठिनाई नहीं है कि जरा सी भी परेशानी हो उसमें। किम के कानी, किम के कानी, किम का अर्थ क्या होता है, क्या भी होता है, कौन, यह क्या है। अब जबकि हमें कभी कभी प्रश्न हम ऐसा पूछ रहे हो जिसमें हमें नहीं है पता कि इसका उत्तर पुल्लिंग में आएगा या स्त्रीलिंग में आएगा या napunsakling में, हमें पता ही नहीं है, तब हम पूछते हैं कि किम, कि क्या, क्या या कौन का अर्थ के लिए तब हम किम का प्रयोग करते हैं कि यह क्या है, है ना। एषः किम, एष, अब जब एषः लगा देते हैं तब तो हमें पता चलता है कि एषः तो किसका आ रहा है, ये हमारे पुल्लिंग का आ रहा है, तो उत्तर भी हमारा कौन सा आएगा, कोई ना कोई उत्तर वाला कि यह बालक है या घोड़ा या कुछ, ठीक है। तो लेकिन जब हमें ये पता नहीं हो तो किम का प्रयोग कहाँ किया जाता है, ऐसी जगह पे जहाँ पे हमें पता नहीं हो कि उत्तर हमारा क्या आना है, तब क्या या कौन के लिए हम किम शब्द का प्रयोग कर देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जब हमने किम के आपको सारे रूप बता दिए तो थोड़ा सा हम इनका क्या कर देते हैं, आपको थोड़ा प्रश्न निर्माण में इनकी भूमिका आपको सिखाई देते हैं। जैसे हमने यहाँ लिखा कि पुस्तकम कह पठति, अब ये हमने एक प्रश्न लिख दिया, ठीक है, सॉरी इसको हम पहले उत्तर लिखे देते हैं। बालकः, प्रश्न निर्माण करने में इनकी भूमिका आपको बता देते हैं कि कैसे ये हमारे प्रश्न निर्माण में काम में आते हैं। हमने लिखा यहाँ पे बालकः पुस्तकम पठति, ठीक है, और इस पे हमने लिख दिया है यहाँ पर बालक पर रेखांकित कर दिया, और हमने कहा कि बालक के बालक ये रेखांकित शब्द है और रेखांकित पद को हटा के प्रश्न निर्माण कीजिए। तब आप क्या कहेंगे कि बालक कैसा है हमारा, पुल्लिंग। तो अब हमें कहाँ जाना है इसके लिए प्रश्नवाचक चिन्ह ढूंढने कहाँ जाओगे, आप किम के पास जाओगे, और किम में भी कहाँ जाओगे, पुल्लिंग पे जाओगे। कहाँ जाओगे, पुल्लिंग पे। आप कहोगे जो बालक शब्द है वो प्रथमा विभक्ति एक वचन में बनता है। किसमें बनता है, बालक हमारा बनता है प्रथमा विभक्ति एक वचन में। तो आप किम से कहोगे कि हमें पुल्लिंग में से प्रथमा विभक्ति एक वचन का शब्द उठा के दे दीजिए, तो हमारा प्रश्न निर्माण का काम हो जाएगा। तो आप यहाँ से कह उठा के इसके स्थान पे लिख देंगे और ये आपका प्रश्न बन जाएगा कि कह पुस्तकम पठति, कौन पुस्तक पढ़ता है। लीजिए, हो गया प्रश्न का निर्माण। इतना सरल है। और भाई बच्चों को ये चीजें रटनी पड़ती हैं। देखते हैं कि बालकेन की जगह केन लगा दिया, भाई क्यों लगाया? अगर यहाँ लिखा है बालकेन पुस्तकम पठ्यते, यहाँ लिखा हुआ है अगर बालकेन पुस्तकम पठ्यते, तब यहाँ पर इसमें बालकेन पे अगर हमारे पास क्या लगा हुआ है, रेखांकित है, तब हम बालकेन से कहेंगे कि बालक पुल्लिंग है, तो पुल्लिंग के लिए प्रश्नवाचक चिन्ह कहाँ से मिलेगा, किम से मिलेगा। और किम में भी बालक कहाँ का है, कहेंगे बालक की विभक्ति कौन सी है, कहेंगे तृतीया विभक्ति है। कौन सा वचन है, एक वचन है। तो यहाँ पे हम कहेंगे तृतीया विभक्ति एक वचन अपना हमें शब्द दे दो, तो यहाँ से केन उठा के बालकेन के स्थान पर लगा देंगे, क्योंकि प्रश्न निर्माण में हम प्रश्नवाचक चिन्ह उसी विभक्ति वचन का लिखते हैं जो विभक्ति वचन ऊपर वाले रेखांकित शब्द में होती है। तो बालकिन शब्द में जब हमारे पास तृतीया विभक्ति एक वचन लगा हुआ है तो यहाँ से हम किम के शब्द रूपों में से भी कौन सा उठाएंगे, तृतीया विभक्ति एक वचन का उठाएंगे और उसके स्थान पे लिख देंगे हम केन पुस्तकम पठति, पठ्यते, किसके द्वारा पुस्तक को पढ़ा गया, ये हो गया। ठीक है, तो ये हमारा प्रश्न निर्माण के लिए हम ये केन के करते हैं। अब जैसे हमने कहा कि ये लिखा हुआ है कि वृक्षे खगाः, वृक्षे खगाः निवसन्ति, कि वृक्ष पर खग रहते हैं। अब हमने वृक्षे शब्द को कर दिया रेखांकित। अब वृक्ष शब्द हमें पहले पता होना चाहिए, क्योंकि अकारांत शब्द है वृक्ष, और अकारांत पुल्लिंग शब्द में हमें शब्द रूप पता होनी चाहिए कि वृक्ष शब्द कहाँ बनता है। आप कहेंगे सप्तमी विभक्ति एक वचन में, जैसे बालक बनता है बालके, तो वृक्ष बन गया हमारा वृक्ष। तो अब हमें क्या करना है, हम इसका लिंग विभक्ति पहले वचन पहचानेंगे। वृक्ष हमारा कैसा है, पुल्लिंग है, विभक्ति कौन सी लिखी है, सप्तमी, कौन सा वचन है, एक वचन। ये तीन चीजें पहले पहचान लीजिए और सीधे किम के रूप पर आ जाइए पुल्लिंग वाले पे। ये कहेंगे हमें किम, हमें प्रश्नवाचक चिन्ह चाहिए, कहां से मिलेगा, किम से मिलेगा। किम में भी कहां पे मिलेगा, जहां पुल्लिंग होंगे। और सप्तमी विभक्ति एक वचन का कस्मिन उठा के हम इस पर लिख देंगे और ये लिख हो जाएगा हमारा कस्मिन, कस्मिन खगाह निवसंती, कि कहां कहां पक्षी निवास करते हैं, तो आप कहेंगे वृक्षे खगा निवसंती। ठीक है, तो इस प्रकार से कहां पर इनका प्रयोग क्या है, जब हम प्रश्न निर्माण करते हैं तब है, और जब प्रश्न से उत्तर देते हैं तब भी है। पूछे कैसे, अब इसी का जब हमने उल्टा कर दिया, हमने लिख दिया एषः कस्य कस्य विद्यालयः अस्ति, यह किसका विद्यालय है। ठीक है, यह किसका विद्यालय है। और तब हमें उत्तर लिखना है, तो उत्तर लिखने के लिए हम क्या करें, सिर्फ प्रश्नवाचक शब्द को पकड़ें। प्रश्नवाचक शब्द हमारा कैसा है, कस्य। तो कस्य हम देखेंगे कहाँ बनता है, हम कहते हैं षष्ठी विभक्ति और एक वचन में लगता है। कहाँ लगता है, षष्ठी विभक्ति एक वचन। अर्थात अगर यहाँ पर उत्तर निकल रहा है कि यह मोहन का विद्यालय है, यह राम का विद्यालय है, यह लड़के का विद्यालय है, ये हमारे अभिनव का विद्यालय है, ये माधव का विद्यालय है, किसी भी लड़के का नाम अगर आ रहा है, क्योंकि लड़के का क्यों आएगा, क्योंकि कस्य लिखा हुआ है। कस्य कहाँ आता है, पुल्लिंग के षष्ठी में, napunsakling में भी आता है। अब लेकिन विद्यालय जो होगा वो किसी किताब का तो विद्यालय होगा नहीं, किसी पुस्तक का तो अकेला विद्यालय होगा नहीं, किसी पत्ते का तो विद्यालय होगा नहीं, किसी कलम का तो विद्यालय होगा नहीं। विद्यालय होगा तो भैया तो लड़कों का होगा या लड़कियों का होगा या छात्रों का हो गया या छात्राओं का हो गया। तो क्या कहेंगे हम, हम इसमें napunsakling वाला कस्य नहीं समझेंगे, इसको कहेंगे कि ये जो कस्य लिखा है वो पुल्लिंग वाला कस्य है। तो इसका उत्तर कैसा निकलेगा, निश्चित ही पुल्लिंग। अब मान लीजिए कि आपने पाठ पढ़ा है और आपको पता है कि यह कह रहे हैं मोहन का विद्यालय है, तब आप मोहन शब्द तो आपने लिख दिया, लेकिन मोहन आप क्या कहेंगे, यह मोहन का, तो अब कहेंगे मोहन का आ रहा है, इसमें उत्तर क्या आ रहा है, मोहन का। तो अब मोहन शब्द में हम ऐसे ही तो नहीं लिख पाएंगे, इसको हिंदी में तो लिखना नहीं है, संस्कृत में लिखना है। तो उसके लिए क्या करेंगे कि कस्य में जो विभक्ति है वही विभक्ति मोहन में उठा के रख दीजिए। तो कस्य में षष्ठी विभक्ति एक वचन लगा है, तो मोहन भी षष्ठी विभक्ति एक वचन में बालक जैसा क्या बनेगा, मोहनस्य। क्या बन जाएगा, मोहनस्य। तो उत्तर हमारा क्या बन जाएगा, एषः मोहनस्य विद्यालयः अस्ति। अब जरा आज ये किम के शब्द रूप हमने जो बता दिए हैं, इनको देख करके देखिएगा कि उत्तर में वही विभक्ति आपको मिल रही है या नहीं मिल रही है। जितने प्रश्न आपके पाठ में दिए हुए हैं, पंद्रह चौदह पंद्रह जो पाठ हैं आपके, उन सब के आज प्रश्न प्रश्न उठा लीजिए और उन सभी में देखिएगा कि जो प्रश्नवाचक शब्द की विभक्ति होगी वही आपके उत्तर की विभक्ति मिलेगी। ऐसे ही हवा में हम नहीं कि किसी में सिया लगा देते हैं, किसी में आत लगा देते हैं, किसी में कुछ लिख देते हैं, ऐसा नहीं होता है, है ना। तो जहां जो प्रश्नवाचक शब्द की विभक्ति होती है वही उत्तर में लगती है, और जो उत्तर की विभक्ति होती है वही प्रश्न निर्माण में प्रश्नवाचक शब्द की विभक्ति देख लेते हैं। तो इस तरह से प्रश्न और उत्तर हमारी इसी किम के शब्द रूपों में चलते हैं।
तो ये हमने आपको इसका प्रयोग भी बता दिया, किम के शब्द रूप याद करने का भी तरीका बता दिया कि बड़े कठिन नहीं है, ऐसा मत सोचना कि किम के शब्द रूप हम कैसे याद करें, आसानी से कर सकते हो, बालक और बालिका जैसे बनते हैं। ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट वीडियो में अब हमारे एक दो सर्वनाम शब्द और रह गए हैं, जैसे एक सर्व शब्द होता है, एक यत शब्द होता है, जो जिसका, इस प्रकार से शब्द हम बोलते हैं ना, जिसका घर है, तो ये है, ये जो शब्द है उनके हम शब्द रूप आपको नेक्स्ट वीडियो में करवाएंगे। और ये सारे आपको वीडियोस हमारी वेबसाइट पे बिल्कुल आसानी से मिल जाएंगे। आप गूगल टैब पे जाइए, लिखिए magnet brains dot com, enter करते हैं वेबसाइट हो जा हो जाती है ओपन। class 7th क्लिक करेंगे, class 7th के सब्जेक्ट्स आ गए। यहाँ पर संस्कृत पे क्लिक किया, व्याकरण पे, तो व्याकरण का यहाँ पे आपको पेज मिल जाएगा। यहाँ आपको चैप्टर वाइज वीडियोस मिल जाएंगे। आप चैप्टर वन को क्लिक करते हैं तो केवल वर्ण विचार के वीडियो आ जाएंगे। ओवरव्यू को क्लिक करते हैं, ओवरव्यू का वीडियो आ जाएगा। संधि के क्लिक करेंगे तो केवल संधि के टॉपिक दिखेंगे, ऐसा नहीं कि पूरी लंबी लिस्ट साथ में खुल जाए। यूट्यूब पे क्या होता है, सारे वीडियोज एक साथ आ जाते हैं। यहाँ आपको केवल चैप्टर वाइज मिल जाएंगे कि जो चैप्टर पढ़ना है उसी से संबंधित वीडियो आपके सामने आ जाएंगे। तो पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ में। कैसा लगा आगे पढ़िएगा, आज जरूर प्रश्न निर्माण जो हमने बताया है उनको देखिएगा, प्रश्नों के उत्तर देखिएगा कि हमने जो बात कही है वो सही है या नहीं, देखिएगा कि विभक्तियां हमारी समान मिल रही हैं या नहीं मिल रही हैं। जब एक बार खुद से जब आप प्रयोग करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको फिर बहुत अच्छी लगने लगेंगी, आपको मज़ा आने लगेगा ये सब चीज़ें करने में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।